नजस्कार मैं रवीश कुमार जीस्टी पर केंदर सरकार ने कई बड़े फैसले लिये हैं समस्याओं को का संग्यान लेते हुए इन फैसलों का ऐलान किया गया है मगर हम पहले अपनी सीरीज के बारे में बात करेंगे जो पिछले तीन दिनों से विश्व विद्यालें में शिक्षकों के खाली पदों को लेकर चला रहे हैं उसके बाद जीस्टी की भी करेंगे आखिर हमारे विशविध्याले चल कैसे रहे हैं जब वहाँ परोफेसर लेक्चरर नहीं हैं तो चातरों ने वहाँ पढ़ाई क्या की है चातरों और शिक्षकों का समु भी लाखों का है फिर भी समू ने परियाब दबाव क्यों नहीं बनाया कि क्लास में टीचर होने चाहिए अगर बनाया तो सरकार ने क्यों नहीं सुना आपकी आँखों के सामने उच्च शिक्षा खत्म होती रही आपने बरदाश कैसे किया क्या हम बिल्कुल नहीं चाहते कि हमारे आसपास ही कॉलेज अच्छा हो शिक्षा सस्ती हो और अच्छी हो ताकि लड़के लड़कियों को बाहर पढ़ने के लिए भेजना ना पड़े और परिवार पर खर्चे का बोच ना पड़े आज हम पटना विश्विद्याले की बात करेंगे एक अक्तूबर उनीस सो सत्रों को यह विश्विद्याले कायम हुआ था इस साल और इसी महिने यानि अक्तूबर महिने में सौ साल का हो गया 14 अक्तूबर को परधान मंतरी के पटना जाने का कारिकरम है हमारा सवाल सिंपल है क्या परधान मंतरी को बताया गया है कि इतिहास के अलावा पटना इनिवर्सिटी का वर्तमान कैसा है क्या उन्हें मानो संसाधन मंतरी प्रकास जावडेकर ने बताया है कि वहाँ कई कई कॉलेजों के डिपार्टमिट में एक ही प्रोफिसर बचे हैं और किसी किसी में एक भी नहीं अगर जावडेकर साहब व्यस्थ हैं तो क्या इसी विश्य विद्याले के छात्र रहे मानो संसाधन राज्य मंत्री उपेंद्र कुश्वाहा ने प्रधान मंत्री को जानकारी दी है क्या मुख्य मंत्री नितिश कुमार ने प्रधान मंत्री को बताया है कि जहां आप ले जाये जा रहे हैं वहां ना तो शिक्षक हैं केवल इमारत बची है जो 100 साल की हो गई है और हम उसी का जश्न मनाएंगे प्रधान मंतरी आ रहे हैं इसलिए पटना इन्वर्सिटी के जंखार को उखार कर दिवारों को रंगा जा रहा है वैसे यहां जहां साफ किया जा रहा है शायद ही प्रधान मंतरी को जहांक कर देखने का मौका मिले लेकिन आखों में धूल जोकने का सरकारी तरीका ना तो जंता को छोड़ता है ना ही अपने प्रधान को बखषता है उनके आगमन के बाद कुछ दिनों तक नागरीकों को भी याद रहेगा कि वह क्या कारिकरम हुआ आने पर इन्वर्सिटी को चमका दिया गया प्रधान मंतरी जी यह सब आपके सम्मान में नहीं आपको असलियत ना पता चले इसलिए किया जा रहा है 100 साल का इतिहास नया पैंट शट पहन कर 14 अक्टूबर को तयार तो मिलेगा लेकिन आप वहाँ जाकर पटना इन्वर्सिटी के वर्तमान के बारे में ही पूछिएगा 1917 आधिनिक भारत और आधिनिक बिहार के इतिहास का महत्वपून साल है जब यहाँ चंपारन सत्याग्रह हुआ और उसके कुछ महिने बाद पटना इन्वर्सिटी की निव पड़ी 900 साल से अधिक समय हो गए आक्सपोर्ड इन्वर्सिटी के आस तक कायम है और छात्र वहाँ जाने का सपना देखते हैं मगर बिहार का यह आक्सपोर्ड दम तोड़ गया इलावाद इन्वर्सिटी भी खुद को पूरब का आक्सपोर्ड कहती थी उसकी हालत पुरानी गाइड बुक कुंजी की किताब की तरह हो गई है उसकी भी हालत पटना इन्वर्सिटी की तरह है पतना विश्य विद्याले गंगा के किनारे बनाया गया दुनिया में बहुत कम इनवर्सिटी होगी जो नदी के किनारे बनी है जिसकी क्लास से गंगा बहती दिखती थी B.N. कॉलेज के कमरों का नाम रिवर व्यू रूम हुआ करता था Science College के कुछ लेक्चर थीएटर के मुकाबले आज भी किसी इनवर्सिटी में ऐसे कमरे नहीं होंगे हम सब Science College देखने जाया करते थे कि Physics के महान प्रफेसर S.C. वर्मा जो हाली में I.T. कानपूर से रिटायर हुए हैं वो कैसे पढ़ाते हैं उनके क्लास का जादू ऐसा था कि लोग कई किलो मीटर से उनके क्लास में आते थे धीरे धीरे पटना इनवर्सिटी खंडर में बदलती गई और किसी ने नई इट जोडने की कोशिश नहीं की केमिस्ट्री और मैट्स के प्रोफेसर पूरे शहर और राज्ज में हीरो की तरफ पूजे जाते थे बिहार का सपना था पटना इनवर्सिटी जिस सपने को मिलकर सपने मार दिया अब उसका जश्न मनाएंगे अक्सपोर्ट कहलाने का मन तो भारत की कई इनवर्सिटी को हुआ मगर कोई उसके मेयार को छूने के लायक न हुआ हमारी इनवर्सिटी देखने में ही खुबसूरत रह गई क्योंकि अंग्रेज अच्छी बिल्डिंग बना गए थे पटना इनवर्सिटी वाकई खुबसूरत है मगर आज इसकी भूमी का क्या है क्या इसलिए इसका शताबदी वर्ष मनाया जा रहा है ताकि प्रधान मंत्री को बुलाना है हम नहीं जानते हैं कि पटना इनवर्सिटी के वाइस चांसलर कैसे हैं उन्होंने इस इनवर्सिटी के लिए क्या किया है मगर जो रिकॉर्ड दिख रहा है उससे यही लगता है कि इसकी हालत अच्छी नहीं है इस इनवर्सिटी से पास किये लोग आज भी दुनिया भर में उच्चे पदो पर हैं भारत सरकार के ग्रे सचीव राजीव गौवा पटना इनवर्सिटी के छात्र रहे हैं स्वास मंत्री जेपी नडडा यहीं से पढ़े हैं और स्वास्त सचीव सीके मिश्रा भी यहीं से पढ़े हैं रविशंकर प्रसाद जो कानून मंत्रियें यहीं के छात्र रहे हैं नितिश कुमार मुख्यमंत्री, सुशील मोधी उप मुख्यमंत्री पटना इन्वर्सिटी के छात्रे रहे हैं, रामविलास पासवान और पुर्वरेल मंत्री और बिहार के पुर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव भी यहीं के छात्रे रहे हैं। I.S.I.P.S. मुख्यमंत्री से लेकर केंद्रिय मंत्री तक जितना मन करे उतना नाम गिनते चलिये, पटना इन्वर्सिटी ने बहुत कुछ दिया, मगर इन सबसे जादा पटना इन्वर्सिटी अपने शिक्षकों के कारण यादगार रही, यहां के इतिहासकारों ने इतिहास लेखन और पढ़ाने के दिशा बदल दी, गणित के मास्टरों में प्रफेसर लाल जी प्रसायत की किताबों के कितनी धूम हुआ करती थी पटना विश्विद्याले देश के कुछ सबसे पुराने विश्विद्यालियों में से एक रहा है एक वक्त इतिहास हो या मनविज्ञान हो या हिंदी, साहित्य हो या अंग्रेजी हो इन सारे विश्यों में या विज्ञान हो इन सारे विश्यों में भारत ख्यात बलकि अंतराश्टी इस तर पर भी ख्याती प्राप विद्धवान यहां अध्यापक हुआ करते थे साइन्स कॉलेज, पत्ना कॉलेज, पत्ना विमिन्स कॉलेज, बियन कॉलेज, इंजीनिरिंग कॉलेज, यह सब इस इलाके के लिए यानि पूर्वी भारत की जात्रों के लिए आकर्शन का केंद्र हुआ कर दे थे लेकिन अब हालत यह है कि पत्ना विश्विद्याले के लगभग सारे विभाग शिक्षकों से खाली हैं अगर आप पट्नविश्विद्य ले जाएं तो आपको वहां की इमारतों को देखकर और भाएं भाएं करते हुए अध्यापकों के कक्षों को देखकर रोना आ जाएगा वह खंडार है बहुत पहले वहां के अध्यापक एक अध्यापक ने लिखा था कि ऐसा लगता है कि पटना कॉलेज गंगा के किनारे खड़ा है और अब वह उसमें कूद कर आत्म हत्या कर लेना चाहता है जिस इनवर्सिटी के कई क्लास में पढ़ाने के लिए शिक्षक ना हो शिक्षकों की कमी के कारण कुछ कोर्स बंद कर दिये गए हो क्या उस विश्व विद्याले को भारत जैसे गरीब देश और बिहार जैसे गरीब राजजी को शताबदी वर्ष मनाने के नाम पर एक पेश करने वाली है हम क्यों पटना इंवर्सिटी का शताबदी वर्ष मनाने जा रहे हैं यह पटना इंवर्सिटी का जियोलिजी डिपार्टमेंट है भुगर्व शास्त्र का प्रोफेसर बीके मिश्रा इसके विभाग अध्यक्ष हैं कभी यहां 24 से 26 प्रोफेसर हुआ कर कर दिया गया एक प्रोफेसर को कई कई पेपर पढ़ाने पढ़ते हैं और वो पढ़ा रहे हैं प्रोफेसर ना होने के कारण रिसर्च का काम ठप है 2003 के बाद बहाली नहीं हुई थी कुछ पदों का हाल फिलाल में विग्यापन निकला है मगर कब तक होगी और वो बहुत कम हैं पता नहीं निली कमीज में ये पीके सिना साहब है जोलोजी सर्वे अफ जोलोजीकल सर्वे अफ इंडिया से रिटायर हुए इनकी इनका लगन देखिए जो अपने खर्चे पर आकर यहां पढ़ाते हैं यहीं के छात्रे रहे हैं ऐसे ही शिक्षकों को शाताबदी वर् दिले दिले और जो शिक्षकों का अनुपात होना चाहिए थात्र और शिक्षक का वो घर्टा चला गया कि यहां इसी विभाग में जियोलोजी डिपार्टमें पहले 24 टीचर होते थे आज मात्र चार सिक्षक रगए तो जो 24 टीचर मिल करके पढ़ाते थे वह चार टीचर म करके तो पहला नहीं सकते हैं को भूलोग कुछ रोता है कि हमारे दिल सब्रेद यहां की की से दिल को बढता Crown लेकिन हमको वो लोग अनुरोद करता है तो हम चल जाते हैं जब भी अलोग पुलाता है हम लोग आ जाते हैं यहां पर आके कुछ समय देते हैं बच्छों को पढ़ा देते हैं क्योंकि हम इस विभाग के अलूमिनाई रह चुके हैं और जिवर्चिकल सर्वेप इंडिया से हम रिटायर किये हैं जहां कर तर्थिस सेतिस साल हम वहां पर आरे रद थे काम करते थे तो फील्ड का अनुवह है हमारा वहां का अपने डिपार्टमेंट का अनुवह है कुछ ब पिके सिना जी को हमारा सलाम क्या ऐसे भी शिक्षक होते हैं कि अपनी मर्जी से जाकर रिटायर्मेंट के बाद पढ़ाते हैं उनकी बाची देखिए कोई दावेदारी नहीं कि हम कोई महान काम कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं इन्हीं को मुख्य तिथी के स्वागत का अधिका मनजूर थे आज जब यहां के छातरों की संख्या 20,000 से जादा पहुँच गई है तो शिक्षकों की मनजूर पदों की संख्या कम कर दी गई है और उसमें से भी आधे से जादा पद खाली हैं प्रफेसर मिश्रा जैसे शिक्षक किसी तरह क्लास ले लेते हैं पढ़ा देते कुछ शिक्षकों का कहना है कि पटना इंवर्सिटी में छातरों की संख्या को देखते हुए 2,000 से जादा शिक्षक होने चाहिए मगर इस वक्त 420 पोस्ट खाली हैं कुछ इदर-दर हो सकता है आकड़ा 320 प्रफेसरों के दम पर इंवर्सिटी चल रही है जितने पढ़ा र कई विभाग ऐसे हैं जो एक-एक प्रोफेसर के भरोसे चल रहे हैं 1980 के दशक से ही पटना इंवर्सिटी की हालत खराब होती रही जाती बाद और गुंडा गर्दी ने इसे बरबाद कर दिया और फिर ये इंवर्सिटी कभी नहीं समली पिछले 15 साल में भी इसका उधार न भी बिहार के टॉप क्लास के छात्रे यहां पढ़ने आते थे अब जो टॉप करता है वो साइंस कोलेज नहीं दिली इनवर्सिटी आता है ile साइंस कोलेज के बारे में हमने जो जानकारी जुटाई है आप देखिए अगर भियार पटना साइंस कोलेज नहीं बचा सका तो उ ही शिक्षक हैं अंग्रेजी में एक और हिंदी में दो ही शिक्षक हैं मास्टर इन साइंस इन पर्टन साइंस को लिट इपार्ट और जियुरोजी का स्टूटन दूट मैं यहां देखता हूं टीचर की कमी तो बहुत है हम लोगों को पता यहां सबको पता और इंफ्रसेक्टर की बात की जाए तो यह आप देख रहे हैं हमारे रोग गार्डन है त प्रफेसर की बहुत जादा कमी है फिर इस पेसलाइजेशन जो हम लोगे हम लोगे ब्रांच में मिला है डिस्रिब्यूट होता है उसमें टीचर नहीं है और जो प्रफेसर हैं भी उनको अफिसियल वर्ग के कारण को क्लास नहीं ले पाते हैं और इंफ्रस्ट्रक्शर भी क सबसे बड़ी बिंडबना यह है कि यह साथ साथ यह होती है कि अगर कि अगर कि यूजी डिपार्ट्मेंट में या पेजी डिपार्ट्मेंट में जाएंगे तक दो जी टीचर हैं तो उसमें से पास चलता है कि एक वीड़ी स्टार्ट बने हुए हैं विड़ंबना यही है कि सब को विड़ंबना मालू में समाधान नहीं यह सारी रिपोर्टिंग जो पटना इन्वर्सिटी की है वो हमारे सहयोगी हबीब ने की है उन्होंने खुद शूट किया है और लोगों से बात की है आखिरम एक राज्जी में कम से कम दो ही इन्वर्सिटी ढंक से क्यों ने बना पाए और चला नहीं पाते हैं किसी भी राज्जी का हाल देखिए बताने लायक नहीं है क्या पदों को इसलिए खाली रखा गया ताकि पिएजडी करने के बाद भी किसी को नौकरी ना दी जाए इन खाली पदों की संख्या देकर लगता है कि ना जाने कितने नौजवानों के शिक्षक बनने के सपने को कुचल दिया गया दस-दस साल शिक्षक एड होग पढ़ा कर अपनी जिंदगी तबाह कर डालते हैं मगर पोस्ट होते हुए भी नहीं भरे जाते हैं अगर भरना नहीं है तो फिर पिएजडी क्यों हो रही है यूजी सी नेट का इमतहान किसले ले ले रही है पटना लॉग कॉलेज में 14 टीचर के पद हैं मगर 9 पद खाली पटना लॉग कॉलेज सिर्फ 5 प्रोफेसरों के दम पर चल रहा है हिंदी विभाग में 34 पद हैं लेकिन 11 प्रोफेसर ही पढ़ा रहे हैं बाकी सब खाली पटना कॉलेज में धाई हजार चात्र हैं और पढ़ाने के लिए मात्र तीस शिक्षक हैं पटना कॉलेज के हिंदी विभाग में छे की जगा दो ही पढ़ा रहे हैं यहां के इतिहास विभाग में छे की जगा एक ही प्रोफेसर हैं पटना इन्वर्सिटी के इतिहास विभाग का तो हाल और भी बुरा है। 10 साल पहले यहां 25 प्रोफेसर हुआ करते थे, अब सिर्फ 6 हैं। इतिहास का बेड़ा गर्क इसलिए हो रहा है। लोग क्लासरूम की जगा वाटसप इन्वर्सिटी में इतिहास की पढ़ाई कर रहे हैं, सामप्रदाइक हो रहे हैं। मगद महिला कॉलेज में कभी 100 प्रोफेसर थे, आज 32 प्रोफेसर हैं। ये महिलाओं की लड़कियों की टॉप कॉलेज है ये बिहार में। मगद महिला कॉलेज में 5000 लड़कियां पढ़ती हैं। यहां सेशन भी लेट हो जाता था। गनीमत है कि आज कल सेशन लेट नहीं है। ना सिर्फ पटना विश्विद्याले में बलकि बिहार के लगवग सारे विश्विद्यालेओं में स्थाई अध्यापकों की बहाली बंद है। इसके कई कारण हैं। एक कारण तो यह है कि नितीश कुमार की सरकार ने अध्यापकों की बहाली का जो तरीका था उसको बदलने की कोशिस की। यानि वहाँ इनवर्स्टी सर्विस कमिशन नाम की एक चीज थी और एक कॉलिज सर्विस कमिशन नाम की चीज थी। उसे उन्होंने भंग कर दिया। अब यह बहुत दिल्चस्प है कि बिहार के विश्विद्यालेओं के पास अपने अध्यापक बहाल करने का अधिकार ही नहीं है। इसका कारण यवत लाया जाता है कि स्थानी इस तर पर भ्रष्टचार होता है यानि अगर विश्विद्याले बहाली करेगा तो भ्रष्टचार कर लेगा फिर इन्वर्स्टी सर्विस कमिशन को ये काम दिया गया उसमें बड़े पैमाने पर भ्रष्टचार देखा गया फिर कारवाई की आशंका में कोई कैमरे पर नहीं आया प्रफिसर मिश्रा को छोड़ कर बिहार के छात्रों को पता है किसी तरफ मैट्रिक तक यहां काटो फिर दिल्ली चलो आप याद कीजे पिछले 10 साल में बिहार में पढ़ाई की काम्यावी के किस्से कोचिंग संस्थानों से निकलते रहे वो भी आनन सर के क्लास में और अभियान जी के क्लास में इन्वर्सिटी से नहीं है अगर बिहार के पास एक इन्वर्सिटी नहीं है दुनिया को दिखाने और छात्रों के पलायन को रोकने के लिए तो क्या है उसके पास बहुत सी सरकारे रही इस दोरान मगर क कोई एक इन्वरसिटी ना खड़ा कर सकी। 14 अक्तूबर को पटना इन्वरसिटी आखिर भारत के प्रधान मंतरी का सामना कैसे करने वाली है। या प्रधान मंतरी किस तरह से उसका सामना करेंगे। हमने देश के कई विश्य विद्यालें का हाल जाना है। यही समझ आया कि पैसे वालों ने अपने बच्चों को पढ़ाने का कहीं और इंतजाम कर लिया। जो गरीब और सधारन लोग हैं उनके बच्चे ना पढ़ पाएं इसका भी इंतजाम कर दिया। ताकि वे पीडियों तक वहीं रहें जहां उनके पुर्खे थे। बड़े लोगों को फर्क नहीं पढ़ता कि पटना इनवर्सिटी की हालत खराब है क्योंकि उनके बच्चों ने पैसे से दूसरी इनवर्सिटी चुन ली है। रह गए आम लोग आप लोग तो उन्हें खाली क्लासरूम में सपना देखने के लिए बिठा दिया गया है। अधिकार से नोबिल देना चाहिए। अगर आप बिहार के हैं तो दिल पर हाथ रख कर कहिए कि क्या आप दिल्ली इनवर्सिटी चोड़कर अपने बच्चों का एड्मिशन पटना इनवर्सिटी में कराना चाहेंगे यह जानते हुए कि वहाँ टीचर नहीं है। कई बार तो लगता है कि प्रधान मंत्री को शताबदी वर्ष में जाने का अपना इरादा ही बदल देना चाहिए। हमारी कोशिश यही थी कि प्रधान मंत्री तक यह जानकारी पहुंचे वरना उनके भाषण में केवल गौरवगान ही होगा वर्तमान नहीं होगा यह गलत जानकारी के शिकार हो जाएंगे। हो सकते हैं। वैसे प्रधान मंत्री को एक चक्कर पटना का भी लगाना चाहिए। उन्हें पता चलेगा कि शहर में स्वच्था की हालत कितनी खराब है। वे किसी गुपते कार में बैठ कर किसी भी गली में चले जाएं गंदगी मिलेगी। सोमवार को किसी और उन्वर्सि किसी और उन्हें पता चाहिए। उन्हें पता चाहिए।